अस्सलाम वालेकुम। Yousuf Jalal here with the explanation of General Knowledge Test Series test number 57। अगर आप इस टेस्ट को ऑनलाइन अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है और इसके अलावा तमाम प्रीवियस टेस्ट की एक्सप्लेनेटरी वीडियोस प्लेलिस्ट में मौजूद हैं और आप चाहें तो इसको Telegram से भी हासिल कर सकते हैं, जिसको ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। स्टार्ट करते हैं इसको। 57 जो टेस्ट है बेसिकली ये जनवरी में दिए गए 100 मार्क्स टेस्ट का सेकंड पार्ट है, जिसमें हम दो पार्ट्स डिस्कस करने जा रहे हैं। First one is Islamic studies and the other one is current affair. इसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हु इज़ कॉल्ड साकी ज़मज़म। तो ये टाइटल जो है, ये टाइटल हज़रत अब्बास का है, जो क्विंच करते थे थ्रस्ट, जो हुज्जाज कराम आते थे मक्का में हज करने के लिए, तो इस वजह से इनको ये टाइटल मिला साकी ज़मज़म, क्योंकि इनको ये ज़मज़म पिलाया करते थे और उनकी प्यास बुझाते थे। Next question is, give the name who compiled first work of Hadith Sahifa Sadiqa. ये सबसे जो है पहला डॉक्यूमेंट माना जाता है हदीस के हवाले से। इट वाज कंपाइल्ड बाय हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इन्होंने ये कंपाइल किया सहीफ़ा सादिका, और जो प्रॉपर जो कंपाइलेशन का काम स्टार्ट हुआ हदीस के हवाले से वो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर से स्टार्ट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ साहिब सेर is the nickname of. First of all look at the word Sahib सेर। इसको हम कहते हैं मोहर के मालिक, जिनके पास स्टैम्प हुआ करती थी, जो होली प्रॉफिट की सिल्वर स्टैम्प थी जिसके ऊपर अल्लाह रसूल और मोहम्मद लिखा हुआ था, वो उसका कस्टोडियन कौन था, वो उसको किसके पास रखा जाता था? एंड ही वाज हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनको साहिब सेर कहा जाता है। Next question is wealth obtained from a mine is liable to. तो यहाँ पर परसेंटेज देखें, ज़कात जो है एक मखसूस निसाब है जो उसके बाद फ़र्ज़ होती है अढ़ाई परसेंट, और इसके अलावा जो हमारे पास उशर होता है जो एग्रेरियन लैंड पर होता है टेन परसेंट और फाइव परसेंट जो है वो उसमें डिफरेंट जो चीज़ें हैं, जब उशर के हवाले से क्वेश्चन आएगा तो उसको वहाँ पे डिस्कस करेंगे कि नेचुरल एरिगेशन और आर्टिफिशियल एरिगेशन में कैसे उसमें डिफरेंस होता है। और यहाँ पर जो सवाल पूछा गया है माइन का, अगर कोई कान निकल आती है तो उसमें जो है वो खुमस दिया जाता है, इसको कहते हैं वन फिफ्थ, एक बटा पाँच हिस्सा। और अगर इसकी परसेंटेज पूछी जाए तो इट इज़ ट्वेंटी परसेंट।
तो इसमें जो फ़क़ही इख्तलाफात मौजूद हैं, जो फ़िका हनफी और जाफ़री, इनमें इख्तलाफ है, बट इसका जो हिस्सा होता है वो एक बटा पाँच या ट्वेंटी परसेंट होता है। Next one is splitting of the moon occurred in, जो मून स्प्लिटिंग है, एक जो मुआजिज़ा माना जाता है Holy Prophet peace be upon him का, कि आसमानों पर जादू असर नहीं करता, तो इसलिए उन्होंने डिमांड की कि जो चाँद के दो टुकड़े किए जाएं। तो it was basically occurred in Mina. तो मीना में आप वसल्लम ने खड़े होकर उंगली का इशारा किया और चांद दो टुकड़े हो गया। Next question is in the sacrilegious wars when Prophet peace be upon him was 20 years of age, Quraysh and their allies were led by. जो इसमें सैक्रिलेजियस वार है इनको हर्फ फ़ज्जार भी कहा जाता है, क्योंकि ये जो है हॉली मंथ्स, जो चार फेमस मंथ हैं इस्लाम के भी, जिसकी सिंपल निमोनिक्स में one, seven and eleven and twelve के मुहर्रम, रजब, ज़िकाद और ज़िलहज बनते हैं। ये चार माह में जंग नहीं लड़ी जाती थी, बट कुरैश ने इन महीनों में भी जंगें लड़ी, और जिसको हर्फ फ़ज्जार कहा जाता है। और जो उसमें कुरैश को लीड कर रहे थे, he was Harb bin Umayya. Next one is in the beginning Prophet Muhammad peace be upon him worked as a shepherd for Banu Saad. तो बनु साद के लिए आप वसल्लम ने बकरियां चराई, जो बचपन में आपने अर्ली एज में। तो ये बहुत एक रिपीटेड क्वेश्चन है। Next one is in Hajj touching the black stone is called. तो ये भी एक काफ़ी बार आ चुका है, that is called इस्तिलाम, टचिंग या किसिंग जो है उस हिजर अस्वद को चूमना। इसके अलावा देखें तो सई जो सफ़ा मरवा के दरमियान सात चक्कर लगाए जाते हैं उसको कहते हैं। रमी जो है वो शैतान को जो कंकर मारे जाते हैं, और तवाफ़ काबतुल्लाह शरीफ के गिर्द चक्कर लगाने को कहते हैं। Next question is Sihah Sitta are six books of Hadith. जो सिहाह सित्ता हैं ये बहुत फेमस किताबें हैं, जिसमें बुखारी शरीफ है, मुस्लिम शरीफ है, सनन अबी दाऊद है, सनन इब्न नसाई है, तिरमिज़ी है, सनन इब्न माजा है। तो ये छः किताबों का बेसिकली कलेक्शन को हम जो है वो नाम देते हैं। And the last question for the Islamic studies portion, that Eid prayer is wajib. तो ईद की जो नमाज़ होती है वो वाजिब होती है। नेक्स्ट जो पोर्शन है टेन मार्क्स का वो करंट अफेयर के हवाले से है। First of all twenty twenty three का आईसीसी वर्ल्ड कप जो है ये इंडिया में खेला जाएगा। It will be held completely in India. तो इंडिया इसको होस्ट करेगा ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जो आईसीसी वर्ल्ड कप है।
Next one, Joe Biden will take oath as president of the USA. ये प्रीवियस पेपर था क्योंकि इसको डिले काफ़ी हुआ है तो उससे पहले का था ये। तो यहाँ पर देखें तो इन्होंने जो ओथ लेते हैं ये फिक्स है इनका 20 जनवरी को, जो भी प्रेसिडेंट आता है इनका वो 20 जनवरी को ही ओथ, उसकी ओथ टेकिंग सेरेमनी होती है। और इसमें जो है वो न्यू जो प्रेसिडेंट है इनके जो बाइडन, इन्होंने ली, और कमाला हारिस जो वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने भी इसमें ओथ लिया। Next one, who is the current federal minister of railway of Pakistan? That is, he is Azam Swati. Azam Swati इससे पहले शेख रशीद साहब थे जो इंटीरियर मिनिस्टर बन गए, और अब आज़म सवाती साहब जो हैं वो अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं federal minister of railway. Next question is who is D G I S P R and the name is Babar Iftikhar is the current D G I S P R. और इसमें I S P R का जो है वो एब्रीवेशन भी बहुत बारहा आपसे पूछा जाता है, और अगर आप इसको एब्रीवेशन मालूम है तो इसको डेफिनेटली आप इसको कमेंट करें कि I S P R से क्या बनता है। Next one is who is the current foreign minister of the People Republic of China? Wang Yi is the current foreign minister of the People's Republic of China. और अगर pakistan की बात करें तो हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब हैं। Next question is who is the chief executive of Afghanistan? Uh, currently Ashraf Ghani uh, is the president of Afghanistan and Abdullah Abdullah is the chief executive of Afghanistan. Next question is who is the current CM of Gilgit Baltistan? तो गिलगित बल्तिस्तान को प्रोविंस के हवाले से भी काफ़ी डिबेट चल रही है, लेकिन जो यहाँ पे पूछा गया इसका करंट जो है वो सीएम कौन से हैं। तो अगर हम इनके सीएम की बात करें, Mohammad Khalid Khurshid Khan is the current chief minister of Gilgit Baltistan. और इसमें गवर्नर के हवाले से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और Raja Jalal Hussain Maqpoon is the current governor of Gilgit Baltistan. Next question is Pakistan issued an official new political map on. हमने इन जो प्रोटेस्ट किया 5 अगस्त के ख़िलाफ़ जो 2019 में इंडिया ने रिवोक किया, तो हमने 4 अगस्त 2020 को एक दिन पहले उसकी पहली एनिवर्सरी से हमने नया पॉलिटिकल मैप उसमें इशू किया, जिसमें कश्मीर का हमने एरिया हाईलाइट किया, इसमें सर क्रीक का एरिया दिखाया। तो ये एक बहुत फेमस इसमें स्टेप था और एक बहुत डिप्लोमेटिक स्टेप लिया पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने। Next question is who became the Pakistan Army's first female lieutenant general in 2020?
That is the name of Nigar Johar. She is three star general और ये इसमें जो है वो पहली हैं जो लेफ्टिनेंट जनरल के अहदे पे पहुंची हैं और इससे पहले ये डिप्टी कमांडेंट सीएमएच रावलपिंडी रह चुकी हैं। And the last one is Waqar Ahmad Seth, जज of Supreme Court of Pakistan, who sentence death to ex president of Pakistan General Musharraf died on. इसमें दो मिस्टेक्स हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको मैं टेस्ट में करेक्शन कर दूंगा, इसमें हो जाएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल ये पेशावर हाई कोर्ट के जज थे। And the second one, Justice Waqar Ahmad Seth died on twelfth of November. Thirteen नवंबर को नहीं, बारह नवंबर को इनकी वफ़ात हुई और ये पेशावर हाई कोर्ट के जज के तौर पे ये खिदमात सर अंजाम दे रहे थे। तो इसमें जो है अगर कोई मज़ीद इसमें कोई करेक्शन हो तो आप इसमें कर सकते हैं, इसको इम्प्रूव करने के हवाले से सजेशंस दे सकते हैं। Thank you, best of luck.